कुलू बार एसोसेशन की कमान अधिवक्ता संजे ठाकुर को सौपी गई है उन्हें कुलू बार एसोसेशन का सर्वसम्मती से प्रधान नियुक्त किया गया है कारेकारिनी का चुनाव कुलू में आयोजित एक बैठक के दोरान किया गया इस मौके पर नव नियुक्त प्रधान ने बार एसोसेशन के तमाम पददिकारियों और सदस्यों का आभार जताया कुलू बार एसोसेशन ने सर्वसम्मती से अधिवक्ता संजय ठाकुर को अध्यक्ष जबकी दीपक परमार को वरिष्ट उपरधान के पद पर नियुक्त किया है वहीं अधिवक्ता हीरा चोधरी को कनिष्ट उपरधान अधिवक्ता रवेंदर कुमार को महासाचिव और दिनेश कुमार को कोशा ध्यक्ष चुना गया है इस मौके पर हिमाचल प्रदेश बार कॉंसिल के पूर्व अध्यक्ष अधिवक्ता नरेश कुमार सूद, सदस्यों गोविन ठाकूर, राकेश आचारे और वरिष्ट अधिवक्ता गंड तथा बार एस्सोसीशन के सभी सदस्यों ने नई कार्यकारणी को अपनी शुभ कामना इस मौके पर कुलू बार एस्सोसीशन के नवन्यूक्त अधिक्ष संजे ठाकूर ने कहा कि बार एस्सोसीशन के सदस्यों ने उन पर जो भरोसात दिखाया है वो उस पर खरा उतरने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे। और महिला अधिवक्ताओं के लिए बैटने के लिए उचित व्योस्था की जाएगी। उन्होंने का कि वह अधिवक्ताओं के लिए लीगल एड़ सर्विस में पैरा लोयर के रूप में अधिक से अधिक अधिवक्ताओं को काम मिले इसके लिए भी प्रयास किया आज नुक्त हुई है जो इलेक्ट हुई है इन्हें बदाई देता हूँ और सर प्रथम अपने पूरी बार जिन्नों ने हमें आज युनानिमसली इलेक्ट किया है और हम पे फेथ दिखाया है भरोसा दिखाया है तो मैं ऐस प्रेजिडेंट आफ बार एजिशन कुलू यही च अपनी पूरी कोशिश करूँगा और हमारी कुछ प्राइरिटीज हैं जो मैंने सोची हुई है क्योंकि हमारे यहां थोड़ी बार रूम की समस्या है छोटा पड़ गया है क्योंकि हमारी ओल्मोस ट्रेंट जो है फोर हंडर प्लस हो चुकी है एंड सेकिंडली हमारी लीडि जो आ रहे हैं आज की डेट में उनको पुरुचाहन देने के लिए मैं जुडिशरी से भी चाहे सरकार से यही कोशिश करूँगा कि जादा से जादा उनको पॉर्चिनिटीज चाहे वो लीगल एड सर्विसिज में मिले एस पैनलोयर्स एंड मेरी तरफ से अपने बार झाल झाल